Hello and welcome, this is doctor Aakriti और आप हैं मेरे साथ मेरे अपने चैनल पे जिसका नाम है RKC EDU HUB. तो आज के सेशन में हम बात करेंगे Chemical Pregnancy की। क्या है ये Chemical Pregnancy? क्या ये किसी केमिकल के वजह से है? आप सबने प्रेगनेंसी शब्द सुना होगा। जब भी ये शब्द घर में सुनाई देता है, प्रेगनेंसी यानी गर्भावस्था, तो घर में एक खुशी की लहर दौड़ जाती है। इसी के विपरीत एक और इससे मिलता जुलता शब्द है, गर्भपात यानी मिसकैरेज। और जैसे ही ये शब्द सुनाई देता है, वही खुशी जो है गम के माहौल में तब्दील हो जाती है। बहुत ही ज्यादा पीड़ादायक, very emotional and traumatic experience faced by a woman, right? तो क्या है ये Chemical Pregnancy? Chemical Pregnancy एक तरीके का मिसकैरेज है यानी कि गर्भपात है। अब इसको केमिकल नाम क्यों दिया जाता है, आइए इसके बारे में जानते हैं। जब भी कोई महिला प्रेग्नेंट होती है तो उसके यूरिन में और उसके ब्लड में एक हार्मोन है जिसकी मात्रा बढ़ जाती है और उस हार्मोन का नाम है बीटा एच सी जी यानी ह्यूमन कोरियोनिक गोनाडोट्रोपिन। आप सबने प्रेगनेंसी टेस्ट के बारे सुना होगा। जब आपके प्रेगनेंसी टेस्ट में दो लाइंस आ जाएं, इसका मतलब कि कोई महिला क्या है, प्रेग्नेंट है। और ये प्रेगनेंसी टेस्ट भी आपके यूरिन में होने वाला ये हार्मोन बीटा एच सी जी को नापता है। कई बार ऐसा होता है कि बीटा एच सी जी की मात्रा बढ़ जाती है, जिसके वजह से आपका प्रेगनेंसी टेस्ट पॉजिटिव आ जाता है, लेकिन दो या तीन दिन के बाद मासिक धर्म दोबारा से शुरू हो जाता है। ऐसी अवस्था Chemical Pregnancy का संकेत देती है। Chemical Pregnancy अगर हम डिफाइन करें टाइम पीरियड में तो पांच हफ्ते से पहले होने वाला मिसकैरेज यानी कि गर्भपात है। कई बार किसी महिला को पता भी नहीं चलता कि वो Chemical Pregnancy का शिकार हो गई है। बहरहाल मेन जो इसका डायग्नोस्टिक फीचर है वो आपको एक डॉक्टर ही बता सकता है। कई बार ये अल्ट्रासाउंड पे पता नहीं लगता, सिर्फ और सिर्फ पता लग सकता है किस पर, आपके प्रेगनेंसी टेस्ट पॉजिटिव, लेकिन आपका मासिक धर्म जो है वो शुरू हो जाता है। कारण क्या है इसका? कारण हो सकता है कि जो फीटस है यानी कि जो भ्रूण है उसमें किसी तरह की दिक्कत है। वो दिक्कत आमतौर पे क्रोमोसोमल होती है यानी गुणसूत्र से संबंधित होती है। नो डाउट बहुत ही पीड़ादायक, दर्दनाक है, बट हम कह सकते हैं ये प्रकृति का एक तरीका है कि जिस भ्रूण में कोई ना कोई दिक्कत परेशानी थी, प्रकृति ने उसको जन्म लेने नहीं दिया। So this was all about chemical pregnancy. अगर आप ऐसी ही जानकारी बिल्कुल पांच मिनट के अंदर चाहते हैं तो अभी सब्सक्राइब करिए हमारा channel RKC EDU HUB. Thank you so much.